इस वीडियो में बात करने वाला हूँ किस तरीके से डाटा इंटरनेट आप शेयर कर सकते हो एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में। दूसरे फ़ोन में सिम नहीं लगा है और एक फ़ोन में सिम है, उसमें रिचार्ज है, तो आप उसको कैसे शेयर कर सकते हो, एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में इंटरनेट कैसे चला सकते हो। आज के वीडियो के अंदर यही बात करने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल पर पहले बार तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, किसी भी मोबाइल में अगर आपका डेटा है तो उस डेटा को ऑन करना होगा। सपोज़ इस मोबाइल में मेरा डेटा पड़ा हुआ है और मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें मेरा वाईफाई भी कनेक्ट है, तो वाईफाई को मैं अभी बंद कर देता हूँ और डेटा को ऑन कर लेता हूँ। ऑन करते ही इसमें से आ, मैं वाईफाई भी बंद कर देता हूँ। ठीक है, मैंने बंद कर दिया है। अब मैं आपको बताता हूँ, इसमें से hotspot को आपको ऑन करना होगा। इसको कनेक्ट करने के लिए hotspot को ऑन करेंगे या इसको प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ से इसको ऑन करना है। यहाँ पे क्यूआर कोड दिखेगा आपको, तो इस क्यूआर कोड पे क्लिक करना है। उसके बाद ये वाईफाई पे क्लिक करना है, यहाँ से दबा के रखना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसको ऑन करना है, यहाँ पे स्कैनर पे जाना है। स्कैन करने के लिए आपको यहाँ पर आपको ये क्यूआर कोड को दिखाना है। ठीक है, और जैसे ही क्यूआर कोड स्कैन होगा, ये स्कैन हो गया। वो Xiaomi का फ़ोन है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये Xiaomi का फ़ोन लिखा हुआ भी आ रहा होगा आपको, और Xiaomi का फ़ोन कनेक्टेड हो गया है। अब इधर का इंटरनेट मैं इधर चला के भी दिखा देता हूँ, और ऐसा नहीं कि इधर नहीं चल रहा है, आप देख सकते हैं इधर मेरा वाईफाई बंद है, hotspot ऑन है और इंटरनेट चल रहा है, और यहाँ भी चल रहा है सेम, देख सकते हैं। मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। तो गाइस इसी प्रकार से आप भी इंटरनेट को यूज़ कर सकते हैं। वीडियो पसंद है लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मान लीजिए मैं यहाँ से इंटरनेट बंद कर दिया तब भी वाईफाई कनेक्टेड है, क्योंकि मैंने hotspot बंद नहीं किया है। hotspot अगर इंटरनेट बंद कर दूंगा और hotspot ऑन रहेगा तो कनेक्टेड तो रहेगा, बट इंटरनेट नहीं चलेगा। इसमें आप देख सकते हैं इंटरनेट अब नहीं चल रहा है। तो गाइस इसी प्रकार से आप इस सेटिंग को इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ से जैसे ही आप बंद करोगे और hotspot को बंद करोगे, इसका इंटरनेट एक्सेस भी बंद हो जाएगा। जैसे कि मैंने बंद कर दिया, अब यहाँ से इंटरनेट एक्सेस भी बंद हो गया। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि इंटरनेट शेयर करना आ गया होगा। जिस फ़ोन में है आपका सिम उसमें आपको hotspot और इंटरनेट ऑन करना है, और दूसरे फ़ोन में कैसे कैसे करना है आपको पता चल गया है। इस फ़ोन में डेटा था मेरा, इसमें नहीं था, पर इसमें से मैंने डेटा ऑन करके hotspot ऑन करके इससे स्कैन किया मैंने और चला लिया। कैसा लगा वीडियो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा।